हे गाइस, चलिए देखते हैं कल मार्केट कैसे ट्रेड कर सकता है और कौन से ऐसे stocks है जो हम ट्रेड कर सकते हैं। सबसे पहले समझते हैं कि आज हुआ क्या था। आज का सेशन मेरे हिसाब से काफ़ी ज़्यादा on the lines of expected था। जैसा मैंने प्रीवियस सेशन में कहा था आपको, मार्केट ओपन हुआ, पुल बैक आया, प्रीवियस डे की रेंज में गया और उसके बाद में ब्यूटीफुल रैली आई। NIFTY बीस एक सौ पचास से ऑलमोस्ट बीस तीन सौ पच्चीस तक, तो मतलब इंट्राडे में डेढ़ सौ पॉइंट का वन साइडेड स्क्रीन पे मूव आया। और जब ये हो रहा था तब एक अचानक से कुछ इस तरह का मूव आता है। और ये क्या था, अराउंड 130 के आसपास इसराइल के जो फाइनेंस मिनिस्टर है उन्होंने एक स्टेटमेंट जारी किया कि भाई हम ऐसा जवाब देंगे ईरान को कि तेहरान जो है वो हिल जाएगा और कोई देश कभी डेयर नहीं करेगा हमारे खिलाफ अटैक करने के लिए। उसके बाद में हमने ये सडन फॉल देखा, ये सडन जो स्पाइक था वो सडन स्पाइक आया डाउन एकदम, मतलब बीस तीन सौ वाली NIFTY ऑलमोस्ट बीस पचास, मतलब ढाई सौ पॉइंट गिरा, फिर रिकवर हुआ, फिर स्पाइक आया, उसके बाद फिर सटल ट्रेडिंग हुआ और फिर टुवर्ड्स क्लोजिंग हमने अनवाइंडिंग देखा। अब जब हम इस चीज़ की बात कर रहे हैं तो ये मैं प्रीवियस आपको इसके लिए समझा रहा हूँ कि आज फर्स्ट हाफ में जो हमने एंटिसिपेट किया था बीस, बाईस तीन सौ तक जाएगा, वो एग्जैक्टली वैसा हुआ। और जब bank nifty की बात करते हैं तो bank nifty को लीजिए, bank nifty थोड़ा सा वीकर था और ये कुछ इस तरह का पैटर्न बना था। जैसे ये टूटा उसके बाद में हमने ये फॉल देखा और ये ट्रिगर जो था वो, अ, इसराइल के फाइनेंस मिनिस्टर का स्टेटमेंट था। अब यहाँ से क्या होगा, that is the most important thing that we have to understand. तो मैं दो तीन मिनट लूँगा यहाँ पे आपको समझाने के लिए कि एक्चुअली में क्या हो रहा है। geopolitical टेंशन को समझना ज़रूरी है। सी, ईरान ने अटैक किया और ईरान ने अटैक करके इमीडिएटली ऐसा स्टेटमेंट दिया कि बस हमसे जो हो गया था वो हो गया था, अब अगर रिटेलिएशन नहीं होगा तो वी आर डन। तो ये कैसा हो गया पता है, ये ऐसा हो गया कि बॉस मैं गया, मैंने किसी को दूर से दो थप्पड़ मांगा और उसके बाद में बोला बॉस मैं तो अपना बदला ले रहा था, मेरे से हो गया। That is something what Iran has done. Now Israel is feeling like कि उनको थप्पड़ पड़ी और वो उसका ना रिएक्ट कर पाया, एंड उसके सामने जो हेडमास्टर है यूएसए, चाचा बाइडेन, वो क्या बोलता है बॉस कि तुझे कुछ नहीं करना है। तो इसराइल जो है वो तिलमिलाया हुआ है। एंड ऐसे में अगेन एंड अगेन, पहले उनके you know defence minister ने, फिर उनके प्राइम मिनिस्टर ने, अब उनके फाइनेंस मिनिस्टर ने, सबने ये स्टेटमेंट दे के सॉर्ट ऑफ वर्ल्ड मार्केट को प्रिपेयर किया, but at the same time अपनी डिग्निटी को रिस्टोर कर रहे हैं कि बॉस हम भी कोई you know Allu Lallu Panju नहीं है, we also can you know retaliate and if we retaliate it would be bad. Because recently उन्होंने जो गाजा स्ट्रिप में अटैक किया था उसकी वजह से they are very you know known for their air strike and all, so if they do global market पे उसका इम्पैक्ट आएगा। अब हमारे यहाँ पे क्या हुआ, और एक डेढ़ मिनट लूँगा ये समझाने के लिए। सी bank nifty ने जैसे ही फोर्टी सेवन थ्री हंड्रेड तोड़ा, जो मैंने आपको कल बताया था, वैसे ही हमने बहुत ज़्यादा क्विक अनवाइंडिंग देखी और जैसे ही NIFTY ने बीस एक सौ तोड़ा, वैसे हमने थोड़ी बहुत अनवाइंडिंग देखी यहाँ पे। अब क्या था कि NIFTY में आज एक्सपायरी थी और NIFTY में बीस दो सौ के पुट में इतनी ज़्यादा हैवी राइटिंग थी, सो नो बडी वॉज एक्सपेक्टिंग कि ये बीस दो सौ टूटेगा। तो जैसे ही टूटा वापस आ गया, किसी को लगा फैट फिंगर था, पर जैसे ही पता चला ये स्टेटमेंट था उसकी वजह से और अनवाइंडिंग आई। और ये अनवाइंडिंग का मेजर रीज़न क्या था, चलिए एक्सपायरी को हम एक बार साइड भी पकड़े कि पुट राइटर की वजह से प्रेशर आया एंड ऑल दोस थिंग, हम उसको साइड पे रखें। अब आप सोचिए कौन ऐसा trader होगा जो अपने राइट फ्रेम ऑफ माइंड पे कोई हैवी पोजीशन ओवरनाइट कैरी करना चाहेगा, नोइंग दैट रात को कुछ अटैक हो सकता है इसराइल का ईरान पे, तो not many people would want to carry. And that is the reason last के जो आधे घंटे का ये वाला सेलिंग था NIFTY में और Bank nifty में दोनों में, that was because nobody wanted to carry the position overnight. And इसकी वजह से हमने पीछे तीन सौ चार सौ पॉइंट एक्स्ट्रा Bank nifty में एंड अबाउट डेढ़ सौ पॉइंट और हमने NIFTY में ज़्यादा सेलिंग देखा आफ्टर द न्यूज़। मेरा ये इंटरप्रिटेशन रहेगा। अब यहाँ पे समझना ये ज़रूरी है कि व्हाट इज़ नाउ. तो ये है डेली चार्ट, और डेली चार्ट को समझना इसलिए ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है बिकॉज इंट्राडे चार्ट तो आपको ये समझाता है कि बॉस यू नो क्या ट्रेडिंग रही थी। सो डेली चार्ट में आप ये समझिए, आप गिरे, आपने पुल बैक किया, ब्यूटीफुल इंट्राडे में पुल बैक किया, आपने ये जो गैप था उसको फिल किया, और आप प्रीवियस ये वाले कैंडल से, let me change the colour, आप ये वाले कैंडल के फिफ्टी परसेंट मार्क से रिजेक्ट हो जाते हो। नाउ जब आप ऐसी कोई जगह से रिजेक्ट हो जाते हो यहाँ से, तो that is not a very good sign. At the same time आपने फिफ्टी परसेंट नीचे का क्लोजिंग दे दिया है, ऑलमोस्ट ये मूव का सिक्सटी परसेंट रिट्रेसमेंट हो गया, सिक्सटी वन परसेंट रिट्रेसमेंट आपका आ जाएगा। That is not something which is very healthy. So in a near term daily charts are dismissal, weak हो चुके हैं। Bank nifty का बहुत ही क्रिटिकल सपोर्ट है फोर्टी सिक्स नाइन हंड्रेड का। तो आज ऑनेस्टली स्पीकिंग मैंने कोई बहुत ज़्यादा शॉर्टिंग नहीं की थी इंडेक्स पे, क्योंकि मेरा बहुत ज़्यादा व्यू नेगेटिव नहीं था। इनफैक्ट अगर आपने मेरा कल का कमेंट्री देखा होगा तो मेरा व्यू यही था कि बस some sort of higher level से we could see you know movement, मैं एक्सपेक्ट कर रहा था पुल बैक आएगा। अब ये न्यूज़ न्यूज़ नहीं आता तो मुझे लगता है शायद Bank nifty फोर्टी एट थाउजेंड तक जा सकता था, बट शायद फोर्टी सेवन नाइन हंड्रेड से ही सॉर्ट ऑफ रिजेक्ट हो गया। अब कल के दिन में फोर्टी सिक्स सिक्स एटी, मतलब आपको लगेगा फोर्टी सेवन थाउजेंड का क्लोज है, तीन सौ पॉइंट और Bank nifty गिर सकता है, लेकिन ये वो लेवल है जो मेरे हिसाब से बहुत क्रिटिकल है। कल फ्राइडे है, ओवर द वीकेंड होने के चांसेस है, शायद ओवरनाइट नहीं हो तो। तो कल ऐसा होगा कि शायद हम ऊपर खुले 4700, 47,200, तो हम एक प्रॉफिट बुकिंग टू एक डाउन मूव देखेंगे टुवर्ड्स 46,600। सो कल एक और नेगेटिव डे हो सकता है जब तक हम 47,300 के ऊपर नहीं जाते। तो 47,300 जब तक नहीं निकलता है तब तक मेरा ऐसा मानना है 46,600, 46,600 ये स्विंग लो है, ये ट्रेंड लाइन है, प्लस 75% रिट्रेसमेंट है ये पूरे मूव का। मेरे हिसाब से that is something which we should expect over the weekend. Nobody would want to carry a position. So कल की स्ट्रैटेजी bank nifty में क्या रहनी चाहिए? कल की स्ट्रैटेजी ऐसी रहनी चाहिए, फॉर सम रीज़न अगर ये फ्लैट टू गैप अप खुलता है तो 47,200 या 300 के स्टॉप लॉस से आपको शॉर्ट करना है। मुझे लगता है 46,600 तक हम आ सकते हैं। अगर फ्लैट और नेगेटिव खुला तो आप शॉर्ट करोगे, अगर नेगेटिव खुला और बहुत ज़्यादा नेगेटिव खुला तो आप कुछ नहीं करोगे, आप वेट करोगे 46,600 आने का, और वहाँ पे शायद आप इंट्राडे में छोटा लॉन्ग करोगे, लेकिन क्योंकि कैरी नहीं करना है तो बहुत ज़्यादा एग्रेसिव नहीं होना है, तो 46,600 के नज़दीक में कुछ नहीं करना चाहिए मेरे हिसाब से, ये मेरा मानना। लेकिन अगर 46,600 टूटता है तो फिर बड़ा गड्ढा है, उस केस में bank nifty 45,800 तक भी आ सकता है। तो that is something which I would be real really careful about. अब बात करते हैं NIFTY की ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी की। NIFTY खराब चार्ट है, आ, मेरे हिसाब से सारे जो सपोर्ट्स थे आ, वो शॉर्ट टर्म के ब्रेक हो गए हैं। 21,100 का एक सपोर्ट था, हम उसके नीचे भी क्लोज, सॉरी 22,000 का एक सपोर्ट था, 22,100 का एक सपोर्ट था, हम उसके नीचे क्लोज हो गए हैं। मेरे हिसाब से NIFTY का जो लॉजिकल अगला सपोर्ट है वो है ये swing low which is 21,750। Let me mark exact level here, या या एग्जैक्टली ये 21,700 750। तो मुझे लगता है आज क्या क्लोज आया है, बीस बाईस हज़ार मान के चलो, और बीस सात सौ मतलब तीन सौ पॉइंट की और जगह है। तो आ, अगर फ्लैट खुलता है या ऊपर खुलता है तो मुझे लगता है NIFTY में भी एक डाउन साइड गैप हो सकता है। कहाँ तक? बीस सात सौ पचास सात सौ तक। अब जब तक हम बाईस एक सौ तक के ऊपर नहीं जाते, सॉरी मैं बीस बोल रहा हूँ, what I mean to say is 21,700, जब तक हम बाईस एक सौ के ऊपर नहीं जाते हैं माइंडेड, तब तक मुझे नहीं लगता है NIFTY में तेजी बनता है। बाईस एक सौ बेसिकली क्या है, ये स्विंग लो प्लस ये आज की बहुत बड़ी कैंडल का 50% मार्क। बाईस एक सौ के ऊपर हम हमारा स्टैंड पॉजिटिव का एक्सपेक्ट करेंगे, और बाईस एक सौ नहीं टूटता है तब तक इक्कीस सात सौ तक के नीचे में जगह बन जाती है। ये हो जाता है NIFTY का। मेरे हिसाब से वीकेंड है, वीकेंड में ये geopolitical टेंशन हो सकता है, प्लस चार्ट जो है वो थोड़े से वीक हो गए, यहाँ पे बहुत हैवीली लॉन्ग नहीं रहना चाहिए। अब कुछ स्टॉक की बात करते हैं जो मुझे लगता है कल के सेशन के लिए ट्रेड कर सकते हैं। अब एक पहले तो बात करते हैं कि प्रीवियस stocks में क्या हुआ। तो मैंने जो कहा था एग्जैक्टली वैसा हुआ। मदरसन सुमी आज देखिए ऑलमोस्ट 130 आ गया है। ये हमारे कल के सेशन में मैंने कहा था कि this can be a long candidate, 125 के ऊपर 130। दूसरा जो मैंने शॉर्ट बोला था IndusInd bank, look at that very nice breakdown. तीसरा मैंने एक और शॉर्ट बोला था बर्जर पेंट, बर्जर पेंट 530 से पंद्रह रुपये फाइव परसेंट ऑलमोस्ट गिरा, राइट। अब कल के सेशन, एक और स्टॉक जो मैंने दो सेशन पहले बात की थी हीरो मोटर कॉर्प, ये भी टूट रहा है मेरे हिसाब से 4140 तक नीचे में आ सकता है। आज खुला ऊपर ज़रूर था और अगर आप पुट ऑप्शन कैरी कर रहे थे तो आपका स्टॉप लॉस हुआ, लेकिन ओवरऑल बायस डाउन है। अब कल के लिए एक लॉन्ग स्टॉक मैंने पिक किया है एंड एज अ Disclaimer मेरी ऑलरेडी पोजीशन है, मैंने मेरे सब्सक्राइबर के साथ मैं ऐप के ऊपर शेयर किया हुआ है and I hold a very very strong stance. ये है क्या है, ये ट्रेंट है, ट्रेंट का फ्यूचर का चार्ट है guys. What a majestic pattern. 4114 का क्लोज आया है। इंट्राडे में मैं आज लॉन्ग था, अच्छा पैसा भी बन रहा था, लेकिन टुवर्ड्स एंड थोड़ा सा नीचे आ गया था, तो उसकी वजह से मैं पोजीशन कैरी कर रहा हूँ। As a disclaimer I am long via option. मुझे लगता है इसमें डेढ़ सौ से दो सौ रुपये की तेज़ी है, तो कल अगर ये फ्लैट खुलता है तो खरीदना चाहिए with stop loss of four zero five zero. थोड़ा नीचे रखोगे तो भी चलेगा। मुझे लगता है forty two hundred, forty three hundred तक के टारगेट हो सकते हैं। Trent is something which is looking good to me. एक स्टॉक जो नेगेटिव साइड में मुझे अभी भी दिख रहा है कल के सेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, वो है इंडसइंड बैंक। 1474 का क्लोज आया है, मुझे लगता है नीचे में 1430 तक आ सकता है। तो ये एक स्टॉक है जो मैं शॉर्ट के आ, लिए रडार में रखूँगा। Another stock which in my opinion थोड़ा सा नेगेटिव साइड आज ट्रेड हुआ है वो है आईसीआईसीआई बैंक। आईसीआईसीआई बैंक का ये जो एक sideways sort of a pattern था, इस पैटर्न का ब्रेकडाउन हुआ है, मल्टीपल टॉप्स हैं इस रीजन में, तो मुझे लगता है ये bank nifty NIFTY दोनों को प्रेशर में रखने के लिए शायद कल यूज़ होगा। तो आईसीआईसीआई बैंक में 1040, पंद्रह रुपये बड़ी बात होती है आईसीआईसीआई बैंक में तक हम आ सकते हैं। तो अगर 1060, 1063 तक मिलता है तो मेरे हिसाब से पाँच सात रुपये के स्टॉप लॉस से आईसीआईसीआई बैंक को शॉर्ट करना चाहिए कल के सेशन के लिए। तो स्ट्रैटेजी, ऊपर खुले तो बेचो, थोड़ा सा फ्लैट खुले तो बेचो, बहुत नीचे खुल गया फोर्टी सिक्स सिक्स हंड्रेड के आसपास नहीं शॉर्ट करना है। NIFTY बाईस एक सौ नहीं निकलता है तब तक लॉन्ग नहीं करना है। नीचे में मुझे लगता है इक्कीस सात सौ तक की जगह है। Long side Trent super looking chart, short side IndusInd bank, ICICI bank. So ये था आज का एनालिसिस। मुझे बताइए what was your trade today and were you able to make some money. Thank you so much and have a lovely day. Bye bye.